हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। देश में बढ़ते हुए कोरोना के मामलों को देखते हुए कल रेलवेज़ की ओर से सभी ट्रेनों को चलाने को लेकर एक आदेश जारी किया गया, जिसके मुताबिक देश में 12 अगस्त तक के लिए सभी नियमित ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है और 12 अगस्त तक के लिए इन ट्रेनों में जितने भी टिकट बुक थे उन सभी को कैंसिल करके उनका पूरा पैसा रिफ़ंड किया जाएगा। फ़िलहाल देश में 230 Special Trains का संचालन जारी रहेगा। इसके अलावा रेलवेज़ को लगातार हो रहे नुकसान की भरपाई हेतु रेलवेज़ की ओर से July में अलग-अलग जोन्स में मिलाकर पूरे देश में 502 Special Trains चलाने का फैसला किया गया है, जिसके मुताबिक सभी passengertrains को एक्सप्रेस बनाकर उनका संचालन किया जाएगा। इन ट्रेन्स में डेमू और मेमू ट्रेन्स को भी शामिल किया गया है। इससे इन ट्रेनों की स्पीड बढ़ जाएगी और इनके स्टॉपेज कम किए जाएंगे, जिससे यात्री कम समय में अपने गंतव्य तक पहुंच पाएंगे। इनमें वही ट्रेनें शामिल होगी जो 200 किलोमीटर से अधिक का सफ़र तय करती है। इन ट्रेन्स के सब चलने के बाद सबसे ज़्यादा परेशानी उन लोगों को होगी जो छोटे-छोटे स्टेशनों से ट्रेन पकड़ते हैं, क्योंकि स्टॉपेज कम होने की वजह से ट्रेन छोटे स्टेशनों पर नहीं रुकेगी। इसी के साथ ही इन ट्रेनों का किराया भी बढ़ा दिया जाएगा। जिस सफ़र को करने के लिए पहले यात्रियों को 10 से 20 रुपए की टिकट लेनी होती थी, वहीं उसी सफ़र के लिए अब उन्हें 50 से 60 रुपए देने होंगे। वहीं रेलवेज़ को उम्मीद है कि उसको लगातार हो रहे करोड़ों रुपए के घाटे से उभरने में इन ट्रेन्स के द्वारा मदद मिलेगी। अभी रेलवेज़ की ओर से इन ट्रेनों के संचालन के लिए समय सारणी जारी नहीं की गई है। उम्मीद है रेलवे July में इन ट्रेनों का संचालन कभी भी शुरू कर सकता है। अगर आपको यह video पसंद आई है तो इसे प्लीज़ लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाएं। ऐसे ही वीडियोस हमारे चैनल पर देखने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद।